एक और दर्शक इस वक्त हमारे साथ माजूद है, हलो हलो हाँ जी, नमस्कार जी, स्वागत है कारिकरम में नाम बताएं, कहां से बोल रहे हैं आप मैं बीवान चल बोल रहा हूँ, कुछ में वोईस बंगल से जी, सवाल करें सवाल पूछे चलिए नुस्का भी बताएंगे हकीम साब और दवाई भी बताएंगे यू नानी आप अपनी उमर बता दीजे मुझे एज बता सकते, एज अपनी बताएंगे मेरा एज है थार्टी तू ठीक है अच्छा दीए आपको एक एक्सरसाइज सीख लेनी चाहिए तक कि आपके सर घूमना और चक्करों से निजात बिल सके बगएर दबा के आप एक हिलाज करें अपना यह ऐसे आप दो तीन मिनट रोजाना करें ठीक है और दो तीन मिनट ऐसे रोज किया करें तो इससे आपका सर चक्राना बंद हो सकता है और क्या सवाल था इनका सर चक्राने के अलावा नीन के समस्या भी बताे तीनों ने जादा आती है ये मेरे खाल सग्राथ कम Τे नीन तो जिनको नीन कम आती है उनको रोजाना रात के समय एक काता है जैतुन का सिरका जैतुन का सिरका तीन छोटे चाय के चम्मत एक गिलास पानी मिलाकर पिलिया करें आपको उसी दिन से फाइदा शुरू होना चाहिए और बहुत जल्द आपको इस मर्च से रिजात मिल सकती है चले एक और दर्शक है मीना जी ने हमें चुल दरसे की आपके साथ किस तरहे की परिशानी है सवाल पuce है या मेरे ना बाल में बहुत शलगते आए, आगे से बाल गुट मेरे जड़ते जा रहे हो, पतले होते जा रहे हो, पूरे पूरे बाल मेरे जड़ते जा रहे हो, और मेरे ने ने गुट दूबली होती जा रहे हो, आंखे अंदर होती जा रहे हो, और मुझे थायराइट है, ओमर कि पलग किसम का है यह थाइराइड कितना भी आदमी खाना खाले दूबला करता चला जाता है दुनिया में दो तरह के थाइराइड है हाइपो और हाइपर तो एक हमें दूबला करता है और एक मोटा करता है यह बहुत कम वेक्टियों को होता है आप अपना खूब खायर लखें थाइराइट आपका फाइदा हो सकता है अगर आप सबर कर सकते हैं थाइराइट का एक नस्का खाईए उस दवा के साथ जो आप लेते हैं वो भी खाते रही हैं और आप देखेंगे कि आपका थाइराइट ठीक होने लगा हर महीने थोड़ा सा बेहतर होने लगेगा आट-दस महीने एक नुसका जो हम बता रहा हूं उसे इस्तमाल करें लिख लीजे तीन सो ग्राम धनिया, सो ग्राम आमला इसो का मिलता है आमला, तीन सो ग्राम धनिया, सो ग्राम आमला सो ग्राम मेथी, और सो ग्राम गौन मौरिंगा, सफेज वाला सफेद वाला ले लाल वाला नकली होता है, गौन मोरिंगा सफेद, इन सब को पॉडर बना के एक चम्मस सुबा, एक चम्मस शाम खाएं, थायराइट की गोली भी नचोड़ें, हर महीने डॉक्टर आपके थायराइट की गोली कम करते जाएंगे और आप दीरे-दीरे स्वास् जोड़ जाएगी और इसी तरह ये नस्खा भी आप से छूट कर आपको फाइदा पहुचा सकता है, विक्रम जी ने हमें कॉल किया है उत्तर प्रदेश से, विक्रम जी प्रश्न पूछें आप, आसर मुझे नहीं लगती है, और मेरा पेट भूम रहता है, जी, एज बताए जी विक्रम साब, अगर तासर साल ये जैसर मेरे, ठीके, विक्रम साब, एक घरे लिए उसका बड़ा अच्छा है, और आप जानते भी होंगे, देखिए, मेथी लीजे, पांच सो ग्राम मेथी, खरीद लें और इसको पाउडर बना लें, घर में, और एक रसाइन आता है, जैतून का रसाइन के भी कहते हैं, या नमक जैतून, आसान भाशा में कहते हैं, नमक जैतून, और इंग्लिश में कहते हैं, ऐस्टेक, जैतून का ऐस्टेक, ये सो और सो ग्राम ले लिए और इसमें मिला कर, एक चम्मच सुबा एक चम्मच खाया करें, आ अदिक और कॉलर हमारे से जुड़े है, इन दोर से हमें कॉल किया है जुनेज साहाब ने, जुनेज जी सवाल पूछें। सर में दर्द होता है और चकर से आते हैं। सर में दर्द होता है चक्कर आते हैं उम्र कितनी है आपकी? उम्र है तेतीस साल जी बहुत कम उम्र में मेरे अनुभव के अनुसार आपको सर्वाइकल है सर में दर्द होना और चक्कर भी आने का मतलब है कि हमारी यहां गर्दन में डिस में रग दबती है कभी दिमाग में जाने वाली तो कभी सर में चक्कर आता और कभी दर्द होता बड़ा खतरनाक है चक्कर तो देखी बगेर दवा के भी आप ठीक हो सकते हैं इसका मुझे काफी तजर्बा है एक जमाने में भी सर्वाइकल का मरीज रहा हूं और जिसको सर्वाइकल होता है बड़ा इसका तमशा होता है डॉक्टर कहता है कि आँक का टेस्स करा हो आँके कमजोर होगी है पिर वो ठीक निकलता है तो पिर एक डॉक्टर कहता है दिमाग का टेस्स करा हो लेकिन सर्वाईकल बहुत जादा चल रहा है और आदमी परिशान हो जाता है कितने टेस्स करा है एक मैं आपको बताता हूँ एकसरसाइज जो मैंने की और मुझे फायदा हुआ और मैंने लाकों करोड़ों को बताया उन सब को फायदा होता है जो मेरी बात गोर से सुनते हैं और मेरी एकसरसाइज गोर से दीखते है देखें ऐसे बैठी है और ये कान इससे मिलाएए कंदे से कंदा वहीं रहना चाहिए अक्छर लोग ये कंदा उपर करके कान Histor ऐसे नहीं कंदा यहीं रहे और कान ऐसे ये दो-तीन मिनट रोज करना है आपको और दो-तीन मिनट ऐसे पूरी तरह मोड़े पूरी जितने देखी मैं यहां तक लिया आता हूँ यहीं देखें दो-तीन मिनट ये रोजाना करें आपको बहुत अश्चरिय भी हो सकता है कि दस दिन में ऐसा लगेगा कि आपको रोगी न दवा भी खाएं जब आपको दन्ध हो तो दद की दवा खाएं लेकिन ये दस दिन जरूर करें बदिन में आपका विश्वास बहुत मद्बूत हो जाएगा और वजर ने उठाएं आप देखेंगे कि दस दिन में आपको फाइदा तो हुआ लेकिन आपकरते रहें ये आप को बार-बार होगा नहीं तो अगर आप करते रहेंगे तो फिर दुबारा नहीं होगा ये आपने लिए थोड़ा सा वक्त निका लिए आप देखेंगे कि आप सेहत में जिंदेगी गुजार सकते हैं क्रिश चावला जी ने हमें कॉल किया है राजधानी दिल्ली से क्रिश जी आपके साथ किस प्रकार की समस्या है जी जी और कुछ बताना चाहते हैं कितनी उमर है आपकी एज आपकी पतनी क्यों है ना दस साल दस साल हाँ जी दस साल के मरीज को थायराइट है ठीक है कोई बात देखिए अभी से इलाज बड़ा असान हो जाएगा देखिए अलसी देखिए धनिया दाना धनिया का दाना तीन सो ग्राम सो ग्राम आउला सो ग्राम मेथी और सो ग्राम गौन मौरिंगा साफेद यह आप पाउडर बना ले और आधा चम्मश सुबा आधा चम्मश शाम गरम पानी से खिलाएं और थायराइट की दवा जो चल लए अभी छोड़े नहीं और अपनी परानी रिपोर्ट अपने पास रखे हैं और जब नई कराएंगे देड़ दो महीने बाद नई रिपोर् कि और दिले दिले छूट जाएंगी आप यह इलाज कर सकते हैं आजदानी दिली से हमें कॉल किया है परवीन जी ने उनसे बातचीत करते हैं जी बताएं किस तरह की परिशानी है आपके साथ एक कमर में बुटनों में और पैरों में नीचे इस कभी में डर्द रहता जी और दो चीजे बताता हूँ आपको एक एक करक необходимо करते हैं अलग अलग भी इलाज कर सकते हैं यह साथ भी कर शकते हैं व्लेट पेशियर वालों को अपना خूब खेया लगना चाहिया और आपके घर में जिसके भी कमर में दर्द हो और टांगों में और पैरों में हो तो उसके घर म western toilet का उपयोग होना चाहिए ऐसे मरीज के लिए हर घर में western toilet यानि कुर्सी वाला bathroom जरूर होना चाहिए तो ऐसे मरीज जल्दी ठीक हो जाते हैं और जिनके नहीं होता उनको time बहुत लगता है तो दिखिए गौंद सिया एक गौंद आता है जो इनतहाई कड़वा बसूरत होता है काला गौंद होता है यह काला गौंद कहते हैं इसे गौंसिया भी कहते है और यह सो दो सो गिराम अगर आपको मिल गया असली असली लेना जरूरी नकली मिल जाता है बहुत कड़वा होता है लेकिन फाइदे में बहुत मीठा है यह फाइदा पहुचाता है तो आदमी कड़वार बोल जाता है इसकी इसका पौडर बना लीजे और एक या दो चुटकी सुबा एक या दो चुटकी शाम खाने के बाद बगएर चर्बी के दूस से ले और पानी से भी ले सकते हैं जूस से भी ले सकते हैं जिनको डाइबटीज नहीं है यह आपके दर्द का घरे लिए उसका है और ब्लट पेशर के लिए जो दवा खाते हैं वो खाते रहें और लगातार रोजाना तीन चमच उनका सिर्का पानी मिला कर एक वक्त रात में पिया करें जुरुत पड़े तो दो टाइम भी पी सकते हैं इससे आपका ब्रेट पेशर भी ठीक होना मुम्किन लेकिन 6-7 महीने आपको पीना होगा अपनी दवा के इस्तेमाल के साथ-साथ एक और कॉलर है दल्दीप कॉर जी जैतून का सिर्का शायद इन्होंने मंगवाया था आप यही कह रही है आप जी हां जी परिशानी क्या है आपके साथ किस तरह की बीमारी है जी कब से खा रही है हफते भर से दवाई खा रहे हैं फाइदा है थोड़ा और कोई सवाल तो नहीं है आपका जी बहुत अच्छा लग रहा आपसे बात करके खुल के बात कर रहे हैं और ये तो पंजाबी जानती हैं मुझे समझा रही हैं मैं पंजाबी जादा ने जानता और देखिए आठ दिन हुए हैं फाइदा शुरू हो गया और ये भगवान का बहुत बड़ा इनाम है कि आठ दिन में अगर मरीज कहने लगे कि मुझे थोड़ा फाइदा शुरू हो गय यह देखिए ब्रैन का अटेक दुबारा नहीं होता जो लोग जैतुन का सिर्का लेते हैं जी हाट का अटेक दुबारा नहीं होता जिसको भी होता है बार बार होता है लेकिन जो लोग यह लेते हैं उनके ऐसा इतिहा से के दुबारा नहीं होता लेकिन अगर दवा भी ली जा तो बार बार होता है लेकिन इसका ऐसा हमारा अनुभव है कि जैतून का सिर्का जो लोग लगातार लेते हैं उनको दुबारा नहीं होता दूसरा ब्लड प्रिशर से निजात मिलना मुम्किन है टाइम लगेगा बहुत चल्दी मत करना आप पांस साथ महीने भी लग सकते हैं दस महीने भी लग सकते हैं लेकिन वो गोली आपकी छुटके रहेगी और गोली खाते रहे हैं आप अपनी वो और डायवटीज इस्थिर हो जाएगी एक जगा पर आएगी और आप सहत में जिन्देगी गुजार सकते हैं लेकिन अगर आप जल्दबाज हैं तो ये मुमकिन है भगवान पर भरोसा करिए मुझे मत करिए दवा पर मत करिए भगवान भरोसा करिए आपको फायदा होना मुमकिन है